जी तो maintenance cost जो है वो हमारी decide हुई चाहिए वो service है या replacement of parts है दोनों variable है vehicle tax पर एनम देखो एक असूल याद रखना fixed cost के लिए fixed cost is also known as a period cost यानि mean वो एक specific period तक fix रहेगी बसला रेंट है ना अब दो मीने का रेंट तो जादा होगा ना एक मीने का रेंट अगर 10,000 है दो मीने का 20,000 होगा लेकिन ये production के साफ़ से change नहीं हो रहा ये ये यानि period के साफ़ से change हो रहा है इस किसम की cost को हम fixed cost कहते हैं तो vehicle tax पर रहन हम ये पूरे साल का tax है अब एक साल tax जो तो होगा 75,000 है 2 years का 15,000 होगा वो तो ये की नहीं बात है बढ़ेगा लेकिन इस period के दुरान ये change नहीं होगा अच्छा अब ये जो cost है इसमें वह लिक रहा है हिस्सा नहीं होता ठीक है वो तो adjustable है वो तो वापस मिल जाएगा ये तो asset who are simple you are मैं इसको claim कर लूँगा ठीक है तो इसकी 80% amount लेनी है आगे लिक रहा है insurance per annum insurance per annum जो है बताइए ये fixed होगी ये variable होगी Sir fixed fixed very good तो ये भी सालाना है अच्छा इससे आगे देखें cost of petrol per liter ये मैं वैसे figure यहां लिख रहा हूँ 75 rupees rate per liter petrol का और नीचे लिखते है cost of tires replacement after 25,000 km हर 25,000 km के बाद आप tires change कराओंगे जिसकी cost 20,000 है तो क्या मैं इसको fix लूँगा ये variable ये भी variable है अब यहां पर variable क्यों है क्योंके time duration जो है वो किलो मीटर में है वो आपका time period नहीं है मज़ा हो सकता है एक गाड़ी तीन मीने के बाद 25,000 km को को business की बाद कराओंगे घर की use की बाद नहीं हो रही business के बाद जिसे एक गाड़ी हो सकता 25,000 km एक मीने में कर ले कुछ गाड़ी यहां हो सकता तीन मीने में करें तो इसलिए time duration यहां fix नहीं है time period के साफ से नहीं है तो ये variable cost होगी नीचे एक line लिखता है on an average car consumes one liter for every 15 km जिसको आम language में हम कहते है mileage किया है आपकी गाड़ी की गाड़ी कितना कर रही है आम हम रोजमर्रा लाइफ में कहते है यानि 15 km जो है वो हमें average दे रही है गाड़ी एक लीटर में 15 km हम drive करते है तो यहां से मैं rate नकालूँगा पैट्रोल का कैसे है मैं कह सकता हूँ 5 रोपीज पर किलो मीटर देख लो कैसे 75 पर लीटर है और एक लीटर में मैं 15 km यूज़ करता हूँ तो पर किलो मीटर cost के अपड़ी पैट्रोल की 5 रोपीज तो मैं इसको इतनी लंबिक equation क्यों करूँ मैं 5 रोपीज पर किलो मीटर के साबसे mind में रख लेता हूँ वो requirement यह है for three different levels of use 10,000, 20,000 और 30,000 km पर रहना है यानि 10,000 km पर रहना के अम अगर गाड़ी ट्राइब होती है 20,000 ट्राइब होती है या 30,000 ट्राइब होती है इस पीनों पर वो कहते हैं question में के variable cost fixed cost और total cost बनाओ एक schedule बनाओ जिसमें तीनों cost आजाए तो असान तरीका क्या है पहले variable बना लेते हैं फिर fixed बना लेते हैं नीचे फिर दोरों को total कर लें total हो गया इसमें कोई मुश्किल नहीं यह requirement है और नीचे लिखते है variable fixed and total cost पर किलो मीटर भी माग रहे हैं तो कोई बाद नहीं पहले total भी दरमाओ तो अब वो जो cost हमने पड़ी थी वहां से start करते हैं सबसे पहले यहां पर हम लेंगे cost of car में maintenance cost यह उपर heading तीचेगा variable cost यह वसे तरह मुश्किल सवाल नहीं था अब variable cost जो है वो हमारे पास कौन सी आ रही है maintenance अच्छा maintenance में भी दो cost है न एक maintenance की cost जो है वह सर्विस की है और इसका वो लिख रहे है इसका rate नकाल लो हमेशा variable का तरीका यह होता है rate नकाल लो तो यहां से एक working साथ बनाते है जो rates यह rates नकालते जा रहे है पहले maintenance का rate नकालते है service का अब देखो वो क्या कह रहा है 6000 cost है 5000 किलो मीटर पे अगर 6000 rupees cost है 5000 किलो मीटर में पर किलो मीटर कास्ट क्या हुई I think 1.2 चीक है जी अब 1 rupees 20 पैसा cost है पर किलो मीटर अगर मेरी गाड़ी 10,000 किलो मीटर पूरे साल में यूज होती है तो मेरी cost कितनी होगी 12,000 समझारी बात सिर्फ मल्टिप्लाई कर रहा हूँ अगर गाड़ी 20,000 किलो मीटर चलती है तो rate तो मुझे लेगा ना cost double होजे और 30,000 पे 36,000 इसी तरह maintenance parts वैसे ही है मैं बार बार कह रहा हूँ ये स्वाल मुश्कल नहीं है बस थोड़ा सा hint चाहिए तो मुझे लगता कर सकते हो लेकि मैं करता जाओ लाँ यहां कोगे मैं रोग दूँँगा parts parts में वो कहा रहा है 4000 रुपीज कॉस्ट है पर 2000 किलो मेटर्स rate नकाल लो 4000 कॉस्ट है 2000 किलो मेटर्स पर तो 2 रुपीज पर किलो मेटर कॉस्ट आगे जी तो सीधा सीधा नकाल लो 2000 इंटो 10 20,000 40,000 60,000 यह लो इससे आगे vehicle tax हमने decide की आता fixed है insurance fixed है petrol cost cost और petrol अच्छा petrol का rate तो मैंने आपके सामने नकाल दिया तो फिर लिख लेते हैं यह data दिया हुआ है 75 रुपीज पर लीटर कॉस्ट है और एक गाड़ी एक लीटर में 15 किलो मेटर चलती है तो 5 रुपीज पर किलो मेटर 5 इंटो 10 5 इंटो 20 5 इंटो 30 उसके पाद कॉस्ट आफ टाइर्स अब टाइर्स की जो कॉस्ट है वो लिकरे जी के रिप्लेस करोगे आफ्टर 25,000 किलो मीटर और कॉस्ट होगी 20,000 तो रेट आगया 80 पैसा यानि पर किलो मीटर जो है 80 पैसा कॉस्ट मुझे पढ़ रही है टाइर्स की तो 80 पैसा को इससे मल्टिप्लाई कर दो 8,000 16,000 और 24,000 ठीक है यहां तक होने के बाद अब एक कॉस्ट हो रहा है गई डेप्रिसेशन अच्छा डेप्रिसेशन यहां फिक्स्ट है या वेरियबल मैथड देखो यह यूजज मैथड है जहां यूजज मैथड आजए डेप्रिसेशन हमेशा याद रखेगा वो वेरियबल हो जाती है क्यों यूजज मैथड में रेट फिक्स हो जाता है यह भी तो रेट फिक्स ही है जहां रेट फिक्स होता है वो कॉस्ट कभी फिक्स नहीं रहती यहां रेट फिक्स होता है वो cost fix, जहां rate fix होता है वह cost हमेशा vary करती है और जहां cost fix होती है वह rate vary करता है तो यह हमेशा जाद रखना है principle तो लहाजा अब मैं आता हूँ जी दोबारा इसकी तरफ तो depreciation rate नकालोग बार और depreciation का क्या formula पढ़ा है cost of car 1.2 million minus salvage value वो भी question ने दिए है 300,000 whole divided by useful life in kilometers तो यह 900,000 को इस पर divide किया 9 rupees per kilometer गाड़ी depreciate होगी तो अब यह depreciation भी यहां लाइएगा 9 rupees per kilometer तो 90,000 होगी 180,000 और 270,000 बस इसको plus कर लो यह variable cost भी प्लस ना करो छोड़ दो बस मैंने वो कर दी है उंकमबल अब fix cost में आईएगा क्योंको मैं चाहता हूँ अगले भी एक दू क्वेस्टन और डिस्कस करने हैं fix cost जो cost अब fix ना उसको ले लो तीम cost मुझे fix नजर आईएगा है यह भी सालाना कितनी है 36,000 यह भी fix है बलके fix में हैं ही दो और कोई भी नहीं है बस यही total सारी जगा ले आओ same यह variable cost होके fix होके नीचे total cost नकाला है और per unit cost मांग रहा है सीज़ा सीज़ा इस पर डिवाइड करते है जो per unit cost आगई ठीक है तो यह आगे कुछ भी नहीं है यह खुद कर ले ना मुकमल हो जाएगा अब इंशाल्ला यह सर ठीक है अच्छा जी example number eight पे आईएगा example number eight यह तरफ lengthy question है page number है 337 अजैल्ण यह उखितन है उफ़ता है और यह पुदाइब प्रफ़ता प्र여ड़ों पुछी है नहीं है यह लाड़ों जी इसमें रिक्वाइन्मेंट पहले पढ़ रहा हूं प्रिपियर एबी मेनफेक्टरिंग अकाउंट और मेनफेक्टरिंग अकाउंट क्या वो जो कल फॉर्मिट मैंने कराया था बस उसको जेन में रखो और उसमें वैल्यू कुट करते जाओ ठीक है मैं ज़रा फॉर्मिट को रवाइस कर रहा हूं आपके सामने ओपनिंग इन्वेंट्री ऑफ राव मेटियल सबसे पहले लोगे उसमें एड करोगे शाबाश आप लोगी मेरा साथ भी दीजेगा एड करेंगे सब पर्चेजे सावराम टीरी और पर्चेजेज लोगे नेट नेट पर्चेज ठीक है नेट पर्चेज का मतलब क्या है जिसमें अगर कोई डिसकाउंट बगारा है तो वह आप लेस करोगे और अगर कोई आपका वो आ रहा है डिरेक्ट एक्सपेंसिज वो होते हैं जो डिरेक्ट ली पर्चेज एक्टिविटी से रिलेट करते हैं वो इसमें एड करने है ये मारी पर्चेज आ जाती है जब इसको पर्चेज को एड करेंगे फिर उसके बाद जो आंसर आएगा उसमें क्लोजिंग इन्वेंट्री ऑफ रौमाटियल माइनस करेंगे तो ये मेरा पहला हिसा निकल आएगा जिसको कहते हैं डारेक्ट माटिरियल उसके बाद direct labor add करेंगे तो मेरे पास आजेगी prime cost ठीक है उसके बाद factory overhead add करेंगे यह जो list दी हुई है तो मेरे पास total cost of goods manufacturing आ जाएगा फिर just opening working process or closing working process को adjust करना है opening working process add होगा closing working process less होगा cost of goods manufactured आ जाएगा तो यह सरफ मैं आपको अक्कीकत बता रहा हूँ इसका performa आपको याद होना चाहिए जैसे मुझे याद है तो अब जाएगा डिसकस करते हैं purchases of raw materials तो आने ही नहीं है क्योंकि question की requirement के मताविक sale नहीं चाहिए वो income statement में चाहिए होगी तो purchase of raw materials ठीके जी यह आगया purchase return को क्या करूं जी जाबर्स करने है less करने के minus करने में सर्थ carriage inward को add करने करने के यह purchase से relate करता है ठीके जी यह तीन है टागे purchase less purchase return add carriage inward इन तीनों को plus minus जब करूँगा तो समझे लो मेरी purchase आगे net purchase जिसको कहाँ तो opening round material तो नीचे है ना यह तो मैं सब तर्तीब से question पढ़ रहा हूँ इसके बाद direct labor जैसे हमने कहा था जो direct material आएगा उसमें labor add कर दो अच्छा उसके बाद direct overhead हाँ यहाँ यह एक चीज़ नहीं आई यह आपके लिए इससे पहले मैंने आपको format में यह बताया था यह देखिए का opening work in opening raw material लेंगे add करेंगे इसमें purchase और less करेंगे closing raw material तो जो answer आएगा वो मेरा क्या क्लाएगा direct material और इसकी discussion हमारी हो चुकी है opening raw material की inventory नीचे question में दी हुई है closing भी given है purchase की अभी discussion की है इसमें तीन amounts आएंगी purchase, less purchase return और plus कर दो carriage invert और यह सारी show करनी है आप नहीं है यह direct material इसके बार फिर हम direct labor add करेंगे वो भी given a question में यह question करनी रहा और ना ही करूंगा मैं सिर्फ हिंट दे रहा हूँ यह सब note करो खुद करने है यह question जो ऐसा question देखूंगा जो मुझे कराने वाला वो करवाँगा, यह easily हो जाएंगे direct labor लिया अब इसमें मैंने इन दोनों को जब add करते हैं तो prime cost आती यहां पर direct overheads भी दिये हूँ जब direct क्योंके basically prime cost सारी direct cost है prime cost सारी direct cost है F.O.H. normally जो है indirect cost होती है लेकिन अगर कोई इसमें थोड़ा सा हिस्सा direct है ना तो इसमें add करना पड़ेगा अब इन तीनों को add करूंगा तो यह बंजेगी prime cost और अब मैं फिर factory overhead लेता हूँ और फिर plus करूंगा तो total cost of goods manufacturing सिरफ format में यह नहीं चीज़ आई direct overheads ठीक है अच्छा अब इसके बाद नीचे कुछ expenses जोर दिये हुए rent, electricity insurance factory supervision salaries, office salaries indirect factory wages factory cleaning, office cleaning यह मैंने को साथ से art expenses को list down किया है बलके नीचे भी है पहले तो यह देखिएगा नीचे को information दी होंगी हमें यह information बढ़ी जरूरी है next page पे आईएगा वो लिखते है जी depreciation on factory building is to be provided at 25% per annum reducing balance method एक तो यह जेर में रखिएगा दूसरा वो तीन expenses के बारे में कह रहा है वो कह रहा है rent electricity or insurance वो कहता है are apportioned on the basis of 80% to factory and 20% to office यह नि इन expenses का 80% factory को जाएगा और 20% office को बस और नीचे फिनिश कूर्सार ट्रांसवर टू ट्रेडिंग अकाउंट फैक्टरी कॉस प्लस वान तर्य यह कल भी किया था खुआएगा यह कुन्या नहीं है अब जला दोबारा लिस्ट डाउन कीजेगा फैक्टरी ओवरहेड की क्या डेफिनेशन मैंने बताई थी कल मैंने एक डेफिनेशन बताई थी फैक्टरी ओवरहेड की सर उसमें वो सारी चीजें आती हैं जो कॉस्स फैक्टरी की कॉस्स मतलब फैक्टरी कॉस्ट होती है लेकिन उससे स्फ डेरेक्ट लेबर और डेरेक्ट मिटीयल नहीं होगा जी जी बिलकुल ठीक हो गया यानि अब मैं अगर इसको एक तफा फिर रवाइस कर रहा हूं फिर बोल रहा हूं इस लाइन को एनी कॉस्ट विच इस रिलेटी तो फैक्टरी पहली चीज तो कंडिशन समझा गई फैक्टरी से रिलेट हो बट अधर देन डारेक्ट कॉस्ट अब मैंने यह वर्ड यूज कर जब डारेक्ट कॉस्ट मैं कह रहा हूं तो इसमें डारेक्ट माटीरियल भी नकाल दो क्योंकि वो आचपा है, डारेक्ट लेबर भी नकाल दो क्योंकि वो भी ले चुक्छे ओ corresponds और इवन डारेक्ट ओवरहेड भी नकाल पारू इसमें इस फो पहले मैं नहीं था, तो जतनी डारेक्ट कॉस्ट है वो नकाल दो, बागी जो ऽो पी कॉस्ट बच रही है, और वो से रिलेट करती है तो वो फैक्ट्री ओवरेड तो फैक्ट्री ओवरेड जितने भी क्वेस्टन करोगे ना उसमें खुद बनाने पड़ नहीं है तो यह ज़रा देखिएगा इसमें पहला है रेंड बताईएगा यह आएगा एक फूएच में यह सर लेकिन सारा नहीं आएगा एटी परसेंट ची गुड़ यह लिखा हुआ है ठीक है एटी परसेंट इससे आगे देखिए एलेक्टिसिटी सेम एलेक्टिसिटी आएगी कितने परसेंट एटी परसेंट उसके बाद इंशूरंस क्योंकि इनके साथ फैक्ट्री के लफस न लगा हुआ ना इसे कंफिशन होती ही पता नहीं आएगी के नहीं इसकी उसने हिंट दे दिया इंशॉरंस पी 80% फैक्टरी तो यह जो तीन एक्सपेंसिस आ रहे हैं यह आएंगे फैक्टरी ओर रहे हैं लेकिन 80% इसे नीचे जो हैट है फैक्टरी सुपर्वेजन सेलरी बता यह यह इनडारेक्ट है दारेक्ट नहीं है फैक्टरी क्लीनिग येस तेस पृफिस देऊ और धीके तोप देके हो सकतम होगी लिस्ट र Peng जिए ओर प्ल forehead last कोस्ट फैक्टरी मुशिनरी कोस्ट हमोश हो गयो क्या ये एफवेच में आएगी येस सर तो चलो एक दो फिर मोका दे रहा हूं तीसी दफर मोका दे रहा हूं ये नहीं आएगी ये तो फिक्स्ट एसेट है लेकिन इसकी डेप्रीशेशन आएगी इसकी डेप्रीशेशन आएगी तो अब नीचे आपने पढ़ा था ना कि डेप्रीशेशन का रेट क्या है नेक्स पेच पे 25 परसंट यूजिंग दा रिद्यूसिंग बैलन्स मैटेड तो क्या करोगे ये फैक्टरी मशीन कॉस्ट एच 640 और टे अँगिए ये एक्सपेंस नहीं है ये एसट है कि मशीन है ना यह कहत है ये कॉस्ट खिन्ANS है यह स्ञस परसाने अगर यह होता है मशीन रनिंग कॉस्ट तो रीटा धीन में बाद रेटाते यह fixed asset है और fixed asset की depreciation बताएगी और depreciation आपने पढ़ा है reducing balance है cost में से accumulated minus करो जो पाएगा उसको 25 परसंट हो गया सौन ठीक है तो हो जाएगा यह question इंशाल्ला yes sir आगे चलिए sir provision वाला बता दे पर्विजन असल में यह जो वर्ड यूज किया है इसने provision for depreciation यह accumulated depreciation है यह costing में कही जगा ना पर्विजन का वर्ड भी हम यूज कर दें है accumulated अच्छा अग्ला question देखें काफी लंबा चोड़ा question है और बबलू limited example number nine requirement पहले पढ़े है जाजर प्रेस requirement पहले कहता है calculate the cost of goods manufactured and prepared statement of comprehensive income for बबलू limited during using the above information ठीक है आईएगा यहाँ पर यह दो पेजिस पे तुसका data है तो पहले दाना discussion करना ज़रूरी है यह ना कोई चीज mix up हुई हो क्योंकि दो पेजिस पे तो यह data दिया हुआ ओपनिंग stock finished goods इसका manufacturing account से कोई तो अलग नहीं है cost of goods manufactured तक यह नहीं आता यह जाएगा statement of comprehensive income है purchases of raw material बताओ लेंगे या नहीं लेंगे से ठीक हो गया custom duty को क्या करें sir यह purchases में add करेंगे जी यह purchase में add होगा क्योंकि direct expense है sales tax paid on purchases of raw material sir यह purchases में add करेंगे अच्छा अब यहां रुकिएगा अभी पूरा चुके question नहीं पढ़ा नीचे adjustment हम बात में लेखेंगे अभी तक मेरे mind में यह आएगा as a steward कि जी sales tax दो किसम का होता है एक होता है non-adjustable और एक होता है adjustable अगर आपका यह adjustable nature का है तो फिर तो यह cost कभी भी add नहीं होगा ठीक है और अगर यह non-adjustable है तो फिर यह cost का हिस्सा बन जाएगा ठीक है मैं example देता हूं पढ़ी simple से आप कोई भी चीज जो खरीद के लाते हो like catra pack लाते हो allfers या milk pack उसके उपर एक price लिखी होती है कभी इस price को पढ़ो तो लिखा होता है इस तरह करके मैं actual price तो नहीं लिख रहा mrp plus gst और यह होती है फिर आगे price स्पोज वैसे चले लिखते है 170 और 30 प्लस की तो 200 as a consumer अगर मैं देखूं तो मैं घर जाकर क्या बताओंगा कि यह 170 रुपे में आया या 200 में मुझे आप जवाब दीजिएगा 200 याज 200 चुब कि यह 30 मुझे वापस नहीं मिलना लेकिन अगर government मुझे यह कह दे कि जो मिल खरीटा है यह 30 रुपीस हम से ले ले बेशफ मैंने पे 200 किया है लेकिन मुझे cost 200 में नहीं करेगा इसलिए यह याद रखेगा यह GST जो है यह देखना पड़ेगा कि यह adjustable है या non-adjustable और अगर question में नहीं दिया हुआ आप फिर क्या करोगे यह assumption जरूर लेना इसकी वैसे ही यह मैं आपको बता हूँ यह non-adjustable नहीं होगा यह adjustable होगा उसकी logic भी बता लता हूँ क्योंकि आप manufacturing कर रहे हो जो raw material लेते हो उस पे tax आपका यह tax आते हैं इसको हम output tax कहते हैं इस पे tax आपने देना होता है अपर जब यह product त्यार होके sale होगी तो आप लोगों से भी tax लोगों ठीक है तो इन दोनों का जो difference है वो फिर government को या पे करोगे या receive करोगे यह business sales tax mechanism होता है तो anyhow लेकि फिर भी मैं आपके लिए open चोड़ा हूँ बेशा कांसर टैली होता नहीं होता assumption लिको और solver ठीक है अगर दिया ना हो वो तो आगे जाकर देखेंगे carriage paid on raw material purchase इसको भी मैं डीक हो स्कूल हो सुद्धिवा चरसच में गलाएड करेंगे है इसमें रिक पर अड़ों करेंगे अधा में रिक ऐसे में यह द्धर भी होता क्या है ठीक है वैसे तो इंग्लिश में जिस तर लिखे हम डिमिरिज भी पढ़ते हैं लेकिन इसको असल में प्रणॉंस हम करते हैं डिमिरिज चार्जिस अच्छा डिमिरिज चार्जिस बेसिकली होता यह है कि जब हमारा आउट आफ कंट्री से जैसे इंपोर्ट कहलो जब हम कोई चीज इंपोर्ट करते हैं तो पोर्ट पे आती है और हमेरे हमें कुछ डेज देते हैं कि इतने दिनों में आपने क्लियरिंग करवानी है लाइक टेन डेज के अंदर मैंने क्लियरिंग करवानी है अब 10 days का जो स्टोरिज तो उनको करनी पड़ेगी ना पॉर्ट वालों को उसकी जो 10 days की स्टोरिज है ना वो चार्जिस बीच में शामल होते हैं जो हमें बिल देंगे अच्छा अगर मैं लेट कर दो डिलिवरी लेना देर कर दो तो जो एक्स्ट्रा डेस का मुझे पे करना पड़ेगा वो डिलिवरी चार्जिस हो और यह याद रखेगा डिलिवरी चार्जिस कभी भी आपकी कॉस्ट ऑफ सेल्स का हिसा नहीं होती वो लॉस होता है अच्छी और लॉस को अलएदा से ट्वीट किया जाता है तो बाराल इसने चुक्ए एक हैट दिया हुआ तो मैं लूँगा लेकिन यह खलत कर रहा है यह ऐसे नहीं होता ठीक है डेमिल चार्जिस और डॉक्टर आई भी परचेस में अड़ कर रहा है उसके बार ओपनिंग स्टॉक रॉमेटियल यह तो वही जैसे मैंने बताया है कि स्टार्ट ही यहां से करोगी ओपनिंग इन्वेंट्री और रॉमेटियल फिर ओपनिंग वर्किन प्रॉसेस यह भी आपने पढ़ा हुआ है आगे यूस होगा लेबर वेजी स्पेट लेबर वेजी स्पेट यह कहां आएंगी जी इस वन इस डारेक्ट लेबर यह डारेक्ट लेबर है इसके बास सुपर्वाइजर सैल्वी कहां जाएगी हैं इसके अर्छ को बास स्पेटरिया अवरेड में डालेंगे यह फैक्टरिय आवरेड में डालेंगे ज्यक्निप छुक्वेजर सैल्ली डारेक्ट लेबर नहीं होती है एक आसान मैं आपको नुस्खा बदाता हूँ चलो नुस्खा ही कहलो हर बच लेबर की कॉस्ट जो उस परड़क्ट को इन्वाल्व और डिरेक्टली बनाने में जो खुद बना रहो चलो इस तरह कहलो वो सारी डिरेक्ट होती है सुपरवाइजर प्रोड़क्ट तयार नहीं कर रहा होता बलके लेबर को सुपरवाइज कर रहा है तो इसलिए उसकी कॉस्ट डिरेक्टली हम प्रोड़क्ट को चार्ज है नहीं कर सकते यह इन्डारेक्ट कॉस्ट होती है यह F.O.H. में चाहेगी इन्डारेक्ट लेबर जी बिलकुल सही बात है फो एच वैसे आपको नॉलिज के लिए बता लो सुपर्वाइजर सेलरी भी इंडारेट कॉस्ट होती है ओफिस स्टाफ सेलरी यह मेनफेक्टिंग अकाउंट में नहीं आएगे यह ऐस सी आई में ס किआई भी मांगा उड़ो इस वजय से अच्छा से सेल इस टिम सैलरी यही ऐस सो की अधिन एगट ऊस्ट गार्यूं किँदिये तो पिर संठीन एक्क aut सार अगर यह सार अगर यह सार ओफिस स्टाफ सेलरी कहा पर जाती पिर छोड़ देते हैं जानी तो वही है लेकिन कि रिक्वार्मेंट अगर ना हो S.O.C.I. बनाना जैसे पिछले कोश्टन में थी तो हर वो आइटम जो S.O.C.I. में जाएगी तो उसको जाएगी तो उसको ज बन आगे मेरे बात इस क्विस्टन में हां इस क्विस्टन अब दो चीजसे मांगई है ना एक उसे मांगई है मैंट्छिंग अकाउंट और एक मांग रहा है S.O.C.I. तो अब जो चीज अnellě में आने चाहती है मैं मैं तो स्टेज रहनांगर के पोस्टेज और टेलिग्राम ऑफिस से रिलेट का थेकर यह भी एसो सी आइजन है फ्यूल एक्सपेंसिज अच्छा अब यह गेन एक्सपेंसिज आ रहे हैं तो इसके निए मेरे ख्याल में सबसे बेस तरीका क्या होता है कि इसमें हो सकता है कुछ फैक्टरी के भी हो कोई पर कर लिकरा जी के डेपर्शियशन सेमेंटी परसंट फैक्टरी की हैै त्री परसंट ऑफिस की है है अलेक्रिसिटीति te Ş coal अभी जो फ्यूल कर बढड़ा था एटी फाइपर्संट box इचार्टी एक का फिफ्तीन परसंट Bless तो अब यह दो दो जगह जाएगा स्प्लिट हो गए रपेर्स 90 परसंट फैक्टरी यह 10 परसंट आफिस है केंटीन 80 परसंट फैक्टरी यह 20 परसंट आफिस है उसके अलाबा लिखता है ओप्रिंग पर्विजिन फार्फूल देट्स 5000 अब आईये के नेक्स कितर गया हां साहन चला गया, काहां तक पहुंचे थे अचा Fürl, Electricity, Rent, Property, Tax अब यह सारा कुछ गिवन है राहा फिनिश उड़ सिद्विज तकनी फिनिश भी पच्छेस फिनिश परस्ठाब्र्टूल फिनिश पचेस अच्छा थीक करें नाम या या यह निक लीजेगा फुसी और माराना अच्छा अच्छा फिनिश कूर्स परचेस यह क्या चीज़ है जब हम S.O.C.I. में आते हैं S.O.C.I. का फॉर्मेट दरा देखो एक तफ़ा फिया हो Statement of Comprehensive Income सबसर पहले आप लोगे सेल्स और सेल्स में से अगर कोई रिटर्न दी हुई है तो वो भी माइनस करोगे वो तो आपको पता है वो सेल्स आज़ेगी नेट यह मैं लवस लिख देता हूं नेट अब इसमें से आपने लेस करना है C.G.S. Cost of Goods Sold सबसर पहले लोगा Opening Inventory of Finished Goods यह question में गिवन है इसमें प्लस करोगे Cost of Goods, Cost of Production यह कहां से लाओगे जिसको यह भी कह सकते हो Cost of Goods Produced यह basically वोई है जो manufacturing account का answer आएगा यह जब manufacturing मुकमल हो जागा end तक तो आप नकालते हो Cost of Goods manufactured या Cost of Goods produced यह वो amount है यह सारी क्यों produce की है आपने कि आपने इसको sale करना है वो यहाँ लाओ फिर यहाँ पर कुछ finished goods purchase भी कर रहे है यहाँ इसका मतलब है कि आपकी जो finished goods है उसमें दो किसम की products है कुछ product ऐसी है जो in-house आप त्यार कर रहे हो manufacture कर रहे हो कुछ buy कर रहे हो ठीक है तो जो buy कर रहे हो वो भी sale करनी है जो produce करनी है वो भी sale करनी है इसलिए दोनों CGS का इससा हो और इसमें आप further plus करो cost of finished goods purchase अब इसके अंदर जो भी amount दी हुई है न वो दी है 985 यह वैसे मैं लिख देता हूं 985 थाउजन्स में लेकिन आगे लिखता है carriage paid on finished goods purchase यानि यह जो purchase की है इसमें carriage pay की है वो भी add होगा इसमें वो इसका direct expense है plus carriage on finished goods purchase 19.7 ठीक है अच्छा इससे आगे और भी देख लो नीचे कोई और expense नाओ carriage out carriage out आईगी यहांपर carriage out selling expense होता है वो आएगा लेकिन आगे आएगा selling administration में ठीक है और इसके बाद other income दी हुई है एक दफा देखनो और कोई item ना रहा गए interest expense है interest income है distribution expense है depreciation repair maintenance canteen sales tax received on sales tax purchase return यह उपर से minus होगी finish course की purchase return अच्छा यह finish course की भी purchase return नहीं है तो इसमें से purchase return भी माइस देखो ना एक एक item देखो के तो समझ में आएगा यह 85 यह वैसे question इतना lengthy paper में आता नहीं है लेकि यह question मुझे अच्छा इसलिए लगए इसने हर चीज़ कवर कर दिया यह ज़रूर कर लेना है बेशक इसके बाद वाले कोशन ना भी करो मुझे कोई इतराज नहीं purchase discount raw material यह purchase में से minus होगा raw material वाले में से sales return अभी discussion हो गई sale discount भी sale में से minus होगा bad debts हैं और sales हैं ठीक है अच्छा अब मैं format को सरफ complete कर रहा हूँ इसको plus करके इसमें से minus करोगे closing inventory of finished goods जो closing inventory minus करोगे जो answer आएगा this is known as cgs sales में से cgs less करोगे answer आएगा gross profit gross profit में सबसे पहले add कर देना other income दी हुई है other income add करो add करने के बाद जो answer आएगा उसमें से less कर दो operating expenses अब operating expenses में तुमाम expenses आजेंगे जो office से और sales से relate करने वो लंबी list है एक तो वही है ना जो जो लिख रहे है इतने percent office के इतने percent office के इतने percent office के वो सारे लेने पढ़ेंगे और कुछ वैसे clearly निख्या हुआ है कि यह office के है यह sale के है तो यह related to office and sale यह list बनाओगे जब यह सारी list बनाकर जो expenses का total आएगा वो यहां से minus करोगे अब जो answer आएगा ना यहां पर इसको हम कहते है operating profit यानि profit before interest and tax profit before interest and tax आप इसमें से minus करोगे आप फर्दर क्या चीज़ interest expense minus करोगे और plus कर दोगे interest income please interest income को other income treat नहीं करना यह financial portion होता है इसको हम कहते है financial aspect of business activities लाजा इसको plus minus करके जो answer आएगा वो profit before tax होगा और tax तो दिया नहीं हुआ बस यहां तक answer आएगा इस question को भी homework के लिए लिए लिखो यह खुद करना है आपने फिर कोई मसला आएगा तो हम discuss करेंगा पहले खुद क्रिया करो question मैं सब्सक्राइब हिंट देता जाओगा इसको जाओगा इसको जाओगा यह काफ़ी lengthy question इंशाला आप बैठो के ना असर की नमाज के बाद पता ही नहीं लगए कि अफ्तारी का टाइम हो जाएगा यह करते करते हैं यह best time है कि हम उसको sale में से minus करते हैं even practically भी मैं आपको कई financials दखा सकता हूँ जाँ से less हुई हुई है दूसरा तरीका यह होता है कि हम बजाए वहाँ से less करने के हम selling expenses में add कर देते हैं अब जैसे आपका दिल करता है उस तरह करने लेकिन obviously उस तरह answer में ज़रूर फरका जाएगा लेकिन total answer में कोई फर्द नहीं आएगा इसके दो treatment हो समझागी बात यह सर दूसरा यह जो इसने एक चीज़ जेर पे लखिएगा purchase discount इसने other income लिया हुआ इसका भी alternate treatment होई जो से मैंने बदाया था purchase में से minus करो और मैं यही recommend करूँगा purchase में से minus को मैं इसके solution से agree नहीं कर रहा हूँ दूसरा यह interest income other income नहीं होती है इसको financial portion कहते है इसको financial portion में लेना इस तरह नहीं कर रहा हूँ ठीक है इसने तो interest expense के लिए भी यह लादा नहीं नहीं डाला उसी में डाल दी है interest expense को इसने operating expense में डाला हुआ है absolutely wrong यह गलत है इसका solution और interest expense not operating कि जी कि जी कि यह जरा correction कर ले नई श्रीव अनिजस तरह करूए है उस तरह करो अब पर मुझसे ज़रा share करो answer क्या आता है final तो वहीं आएगा लेकि दरम्यान में जो answer आ रहे हैं वह वादा सार in trust income कीदर लेते हैं कौण सा जी दुबारा बोलिए interest income सार इदर लेते हैं interest income ये लिगे ये operating profit यहां तक निगला है ना आपका इसके बाद इसी में से interest expense minus करो और interest income add कर इसी में तो यह जो यहां पर यह माइनस हुआ और यह एड हुआ तो अब मेरा नेट प्रॉफिट आ लिए अधर इंकम में उसके उस हैडिंग में नहीं लोगे आप इसको इंटरस्ट को नहीं लोगे अगें अगला क्वेस्टन देखो उन्टहा कर रहें थी क्वेस्टन क्या कर रहें तरह लंबे आपते तो आइनी स्वाब दो सब्सक्राइब को तो प्रस्टन है अच्छा इस से अगला देखला कोई छोटा कोशन मिल जै कि लाल एक्वेस्टन बहुत इलेंटी तीन सब्सक्राइब पेस्टन गया हुए अच्छा ये क्वेस्टन देखिए गाए ये क्वेस्टन नमबर एक्वेस्टन नमबर एलेवन अच्छे मज़े की बात है, यह क्वेस्टन जो है, यह बैसिकली पास पेपर का क्वेस्टन है, लेकि यह क्वेस्टिंग के पेपर में आया था, उठां गए यह यहां डाल देए, इस ओके, कोई बात है, और यह क्वेस्टन देखने में बढ़ा अब आसान लगेगा आपको, जोटा सा इतना सा उप्लस पूसर ना है लेकिन जब यह करो गे लेने के देने पढ़ जाएंगे इसलिए बहुत ध्यान से पहले इसको समझना है फिर सॉल्ट करना है क्वेस्टिन के रिक्वार्मेंट पहले पढ़ो Tuesday Manufacturers Limited produces a single product The following cost was incurred in the month of June 2019 यह एक महिने की cost है सारी amount rupees in thousand दियो ही है Direct labor उसे दियो है 2075 Depreciation दियो ही है Distribution cost है अब जरा एक लवे के लिए मुझसे से discuss करते हैं कौन सी cost आपकी cost of goods sold तक आईगी Direct labor आएगी Hello Yes sir Depreciation on plant No sir जी लेंगे Depreciation on plant है ना Plant of machinery होती factory की है यह F.O.H. में आएगा Distribution cost है यह basically S.O.C.I. से relate करती है Question की requirement S.O.C.I. नहीं है छोड़ दो Factory manager salary यह F.O.H. में जाएगा Indirect labor भी F.O.H. में Even indirect material consume भी F.O.H. में उसके बाद raw material purchase यह तो purchase में आजाएगा Selling cost है यह S.O.C.I. में आएगा इसलिए इसको छोड़ दीजेगा Other production overheads यह B.O.H. में चले जाएगे और Other administrative overhead यह नहीं लोगे इसमें Manufacturing अच्छा नीचे यह जो adjustment है यह खास है वो लिक्रें On 1st June 2019 Stock of finished goods consist of 1350 unit Valued at 1640 per unit यह opening inventory of finished goods आगई क्योंकर एक मेंने का काउंट है While stock of raw material was valued at Rs.1490 अच्छा जो finished goods की opening inventory है उसको multiply करके नकालोगे क्योंकर उसने बताया है 1350 unit है और एक unit की cost हो है वो 1640 तो इक नहीं बाद मुल्टिप्लाइ करूंगा तो आएगा न लेकिन raw material की उसने total दे रही यह दोनों opening inventories है आगे लिखता है 5200 unit of finished goods were produced during the year 5200 unit आपने produce की है Next there was no work in progress at the end of the month यानि end of the month कोई work in progress नहीं है सारा complete है जबके वो कहता है whereas work in progress on 1st June 2012 sorry 19 was valued at 2008 जो opening आपनेंग है वो 2008 है ठीक है Next stock of raw materials on 30th June 2019 was valued at rupees 970,000 यह closing stock of raw material है और 1500 units of finished goods were available in stock at 30th June यह closing finished goods के units है यह इसके खुद calculation करनी पड़ेगी और वो कहरा है cost of finished goods is determined using FIFO method बस यह एक चोटा सा point है बाकी कोई मसला नहीं आप से सरफ इतनी request करूंगा आप कहां तक solve करके लाओ मैं आपको बता रहता हूँ आप इसका जहां less करना closing inventory of finished goods बस वहां से पहले पहले solve ठीक है यानि opening inventory of raw material plus purchases less closing inventory of raw material direct material आजाएगा direct labor add करो prime cost आजाएगी factory overhead की list बना के add कर दो total manufacturing cost आजाएगी फिर इसमें opening work in process add कर दो और closing तो है ही नहीं दरवाइस closing less होता न वो है ही नहीं फिर opening finish goods दिया हूँ है वो add कर दो यहां तक करके ले आना आगे मैं करा हूँ ठीक है आगे मैं करा हूँ गैस कैस यह आगे बस अभी इतने question करो इसे आगे ना जाना है ठीक है यह last question कर रहा हूँ कल ज़रा इसको discuss करनेंगे इस question को और इंशाल्ला कल बड़ा एहम topic मैंने शुव करना है जी exam के फॉरण बात किया करता हूँ मैं जिस में से 100% question paper में आना है और बहुत स्टुर्ट इसको सही attempt नहीं करके आते हैं तो कि यह है theoretical portion यानि यह वो थियूरी नहीं है रटा लगाने वाली है यह पहले बदा लूँ यह समझने वाली है case study है आपको standard पे grip होगी तो आप उसको जवाब दे सकते हो तो कल इंशालला हम start लेते हैं IFRS 15 यह जितना देखने में छोटा standard है question छोटे होते हैं बता इसके लेकि यह तना ही तंग करने वाला है इसलिए इसकी एक एक चीज़ को understand करना है इसको ज़रा slow लेके चलो पर इसमें सारे cases भी आप से मैं discuss करूँ काफी अब तक के इसी जो end पे दिये हुए बुक के वो भी discuss करने है जो standard का इससा है एक तो तरह question बने हुए एक standard का इससा है even past paper में जो question दिये हैं वो उस ही में से आये हुए यह यादत में ताइम पांच मिनिट रह गे मैं attendance जल्दी से लगा जो जी अब जरा मेरी स्पीड देखना है मेरी स्पीड के मताविक मुझे आपने yes और no परना है